हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइव एड़ मैडम, हाँ जी कॉपट दिया नमस्कार, मैं अनुराग मुस्कान गंटी बजाओ शो में मैं आपका बहुत स्वागत करता हूँ, आप देख सकते हैं, हम इस वक्त आयोध्या में हैं, सर्यू तट पर आज दो मुद्दों पर हम घंटी बजाएंगे, आयोध्या से लाइव कौन-कौन से वो दो मुद्दे हैं, ये मैं आपको बता देता हूँ पहला मुद्दा ये है, कि यहां आयोध्या में भूमी पूजन, शिलान्यास जो होने वाला है, उससे पहले क्या हिंदू, वोट, बैंक का शिलान्यास और उसकी राजनिती शुरू हो गई है? सवाल है कि क्या बीजेपी के हिंदू अलग है और कॉंग्रेस के हिंदू अलग है ये मुद्दा होगा इस पर जोरदार घंटी बजाएंगे और दूसरी एहम खबर है कि देश में सबसे ज़ादा टैक्स भरने वाला राज्य महराश्ट यहां देश की आर्थिक राजधानी मुंबई जहां के लोग सबसे ज़ादा टैक्स भरते हैं लेकिन बावजूद उसके वहां के संपन्न लोगों को टैक्स भरने के बावजूद गुटनों तक पानी में कमर तक पानी में कीचड में धसना पड़ता है और ये हर मौनसून की हर बारिश की कहानी है तो टैक्स लेकर जनता को कुनीतियां देने वाली सरकारों की आज जोरदार घंटी बजानी है आप सहमत हो तो जोरदार न केवल घंटी बजाईएगा बलक कि अब देख सकते हैं कि जो जल जमा हुआ है उसकी वज़े से वाहन कि तरह का संधर्व चर रहे हैं जहां जहां नजर दोड़ा है आप देखें सडकों पर पानी जमा है सडकों के दोनों छोड़ पर आपको इसी पकार से पानी जमा नजर आएगा प्रेट ट्रांस्पोर्ट की एक बस फज़ गई है तेरी सब्बे पर सब्बे का जो दृष है आप देख सकते हैं कि एक गाड़ी है जो इस से वेश्ट में जा रही थी और पूरी तरह से फज़ गई महा विकास के नाम पर महराश्ट्रो में सरकार बनाने वाले देखें मुंबई के सान्ता क्रूज की ये तस्वीरे जहा नाले के पास मकान का हिस्सा गिरने के बाद गेर साल की बच्ची नाले में बहती है विचलित कर देने वाली इन तस्वीरों में नाले में बहती बच्ची को बचाने की कोशिश की जाती है लेकिन देश में सबसे ज्यादा टैक्स देने वाले मुंबई शेहर की एक बच्ची नाले में दूब कर जान गवा देती है 72 लाख करोड की संपत्ति वाली मुंबई में जनता की जान लेने का इंतजाम तो अंधेरी सब्वे में भी कर लिया गया है जहां कैमरा जूम होता है तो पता चलता है एक कार विकास के सब्वे में अंधे मुंग खड़ी है सुभा थोड़ी और रोश्नी हुई साफ दिखता है कि सब्वे बनाने वाली सरकार पांग से छे फीट पानी जमा हो जाने का इंतजाम भी करके देती है जिसमें बाल-बाल का ड्राइवर की जान भगवान भरो से बचपाई क्या हर साल रस्म की तरह मुंबई को डुबाने की वजह यहां उफान मारती दीख रही है इस कारण को आज आप समझें उससे पहले देखिए देश के प्रती एक रुपए डारेक्ट टैक्स में 33 पैसा अकेले भरने वाली मुंबई में इस बार भी बारिश के बाद सड़के समंदर हुई और लगा कारें जैसे तालाब के उपर चल रही है और ये वडाला ब्रिश के सटा हुआ नीचे का इलागा है आप देख सकते हैं कि जो जल जमा हुआ है उसकी वज़े से वाहन किस तरे का संधर्फ कर रहे हैं यहां से गुजरने के लिए वाहन के पहिये तक का आप देखेंगे की पानी चड़ाया है कई लोगों ने रिस्क लेकर अपनी गाड़ी यहां पर उतार दी है रिस्क लेकर सिर्फ गाड़ियां ही सड़क पर नहीं उतरी बलकि 260 मिलीमीटर बारिश के कारण मुंबई की चैंबूर में घुटने तक डूब कर आम आदमी भी पैदल चल रहा है ओफिस जाने की मजबूरी में कमर तक पानी में डूब कर हाथ में छाता और बैग लिए धाई लाग करोन का सालाना टैक्स भरने वाली मुंबई के परेल में आम आदमी नज़र आता है मुंबई के दादर की तस्वीर देखकर सोचिए लाखों रुपए खर्च करके हजारों रुपए का रोड टैक्स भरके लाखों का इंकम टैक्स भरकर आम आदमी गाड़ी का सुख क्या इसलिए लेता है कि एक दिन बारिश होगी और उसकी कार दुबा दी जाएगी क्या इसलिए मीरा रोड में 40 लाख 50 लाख का घर खरीता है आम आदमी कि वहां का इलाका सरकारेत तालाग बनवा देंगी देश में सबसे अमीर महानगर पालिका वाली मुंबई देश में सबसे अमीर शहर वाली मुंबई में बारिश के बाद बचाने का देश का सबसे भष्ट और खराप सिस्टम है तब ही तो सायन रेल्वे स्ट्रेशन पर ट्रैक पर इतना पानी भरा दिखता है कि लोकल ट्रेन को रोकना पड़ता है मुंबई में वेस्टर्न एक्स्प्रिस हाइवे पर भारी बारिश के बाद पहारी का हिस्सा तूट कर भरभरा कर नीचे गिरता है इसके लिए आप कुद्रत को जिम्मेदार ठहरा भी दीजिए लेकिन दुनिया में बारावे नंबर पर सबसे अमीर शहर मुंबई की जनता घर तक में सुरक्षित नहीं रह पाती परेल इलाके में घर के भीतर बारिश के बाद नाले के पानी का ग्रह प्रवेश सिस्टम कराता है मुंबई के कांधी वाली इलाके में जन्ता के घर में उद्धव ठाकरे की सरकार और उद्धव की पार्टी शासित बीमसी की नाकामी का पानी नाले से निकल कर तैरता है और आम आदमी हाथ पर बांध कर उपर बैठा दिया जाता है अब इस कहानी को समझ लीजे 2017 में मुंबई में 225 जगहें चिन्नित हुई जहां बारिश के कारण पानी भर जाता है दावा है जून 2020 तक 179 स्पोट पर पानी ना भरने का इंतजाम किया गया लेकिन 35 साल में शिवसेना शासित बीमसी का कच्चा चेठा हर साल बारिश खोल देती है 2005 में 26 से 27 जुलाई के बीच एक दिन में 944 मिलीमीटर बारिश हो गई थी तब 400 लोगों की जान मुंबई में बारिश के कारण आई बाढ़ने ली थी लेकिन अब भी 24 घंटे में औसत 200 मिलीमीटर की बारिश में भी मुंबई डू भी हुई नजर आती है क्या इसके लिए समंदर के किनारे बसी मुंबई को ही जिम्मेदार छोड़ दे क्या सिर्फ ये कहकर पल्ला जाड़ ले कि समंदर के किनारे मुंबई के लोग रहते हैं तो क्या किया जाए मुंबई के हर बार डूबने की गवाही यहाँ सीवर से उफान मार कर बाहर आता पानी देता है मुंबई में हर बारिश किसी न किसी दिन जनता को डूबाने वाले सिस्टम का सच डेंजर लिखकर सीवर का ढखकन खोल कर बारिश का पानी निकालने की कोशिश से मिलता है क्योंकि मुंबई में बारिश का पानी ड्रेनेस सिस्टम के जरिये समंदर तक जाता है हाई टाइड के वक्त सड़क का पानी समंदर तक नहीं पहुच पाता लेकिन हाई टाइड में समंदर का भी पानी सड़क तक जरूर आ जाता है इसलिए पिछले कई वर्षों में सैक्लो जाने अर्बो रुपय बरबात करने के बाद मुंबाई में स्ट्रॉम वाटर ड्रैनेस सिस्टम की जरुरत पड़ी लेकिन ये सिस्टम आज तक पूरा काम नहीं कर पा रहा है वहाँ पे कच्रा भरावर रहता है उसको सफाई नहीं करते कोई प्रापर मेंटेनेस नहीं करते जब मांसून आता है कुछ बज़र सेंक्षन कर देती मिल्सफल कार्परिशन या गवर्मेंट आफ मारास्ट और उसके बेसिस पे कुछ एमेर्जेंसी काम हो जाते हैं लेकिन सि अतुए थी वहीं की वही है जो रिवर थी नीठी रिवर वह रिवर तो बिलकुल एंख्रोच हो गई है स्रम समन गए कंस्ट्रक्शन हो गई है जो थोड़ा बहुत एरिया बच़ा है वो लोगों ने पार्किंग बना लिया तो वहाँ पे जो नेच्रल ड्रेनेस का फ्लोव जमी होगी अगर कोई अनुथराइज बना लेता है तो इसको बिना किसी लिए आथे तोड़ दिया जाएगा इसके काराण आज तक मुंबई का सीवे सिस्टम सही नहीं उपाया मुंबई में ड्रैनेस सिस्टम में ब्रश्टाचार की जांचो उन अधिकारियों पर कारवाई हो जिन पर बारिश में मुंबई को डूबने से बचाने की जिम्मेदारी होती है आप इस राय से सहमत हैं तो 8 422840000 पर घंटी बजाईए आवाज उठाईए झाल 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 झाल